हेलो एवरिवन वेल्कम बैक टू माई योट्यूब चैनल आज हम लोग जरनल नालेज के कुछ क्विस्चन्स देखेंगे जो कि आपके बियसे नर्सिंग इंटरेंस इग्याम 2024 के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट हैं अगर आपका एम्स की बात करें तो वहां भी 10 क्विस्च हमने 7 वीडियो तक करवा दिया है यह वीडियो नमबर 8 है और 7 वीडियो जो है इसी पार्ट का एक वीडियो यह जिसमें आपको पच 20 कुईस्चन अगला मिलेगा तो वीडियो नमबर 7 का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को दे देगे तो उसको भी जरूर देखिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखिए 50 कुश्चन तक हम लोग वीडियो नमबर 7 में कर लिये थे वीडियो नमबर 8 हम लोगों का स्टार्ट हो रहा है तो देखिए पहला कुश्चन क्या है पहला कुश्चन है देखिए What is the largest ब्रैकिस वाटर लेक इन इंडिया तो चिलका लेक है ब्रैकिस वाटर लेख जो है चिलका लेख है चिलका लेख यह कहां लोकेटेड है यह आप लोगों को कमेंट करके जरूर बताना है उसके बाद बावन नंबर कुश्चिन देखिए जो की समली सेकेंड नंबर कुश्चिन मतलब कच्छ का रड आप लोग सुने होंगे कि रण आप कच्छ तो कच्छ का रड कौन है गुजरात है गुजरात में कच्छ जिला है और भारत का सबसे बड़ा जिला जो है कच्छ है भारत का सबसे बड़ा जिला भी कच्छ जिला ही है उसके बाद आप लोग बताईएगा क सबसे छोटा जिला का उनसा है ये भी आप लोगों को कमेंट करके बताना है उसको बाद तिरपन नमबर कुश्चन देखिए क्या बोल रहा है What is the capital of आंध्रप्रदेश आंध्रप्रदेश की राजधानी क्या है अमरावती है आंध्रप्रदेश की राजधानी अमरावती है अब अगला देखिए In which state चोवान नमबर कुश्चन In which state is the famous बिरू पक्सार टेंपल लोकेटेड बिरू पक्सार टेंपल कहां है करनाठका में है तो देखिए आप लोग टेंपल से रिलेटर जैसे अब लोग जान लिजे गोल्डन टेंपल है अमरिस्तर पंजाब में तो और इसी तरह कोराडक सूर्य मंदिर कहां है ये कोराडक में है तो इसी तरह कुश्चन आप लोग जैसे टेंपल से रिलेटर भी थोड़ा देख लीजिएगा अब देखी 55 नमबर कुश्चन क्या बोल रहा है विच रिबर इज नौन एज दा रिबर आफ सिंस तो यमुना रिबर को कहते हैं रिबर आफ सिंस के नाम से भी यमुना रिबर को जाना जाता है उसके बार देखिए 56 नमबर कुश्चन what is the highest dam in India तो टिहरी डैम जो है highest dam है भारत का highest dam टिहरी डैम है टिहरी डैम है और यह कहां located है यह भी आप लोगों को comment में जरूर बताना है कहां located है आप लोगों को comment में जरूर बताना है देहिए comment करना आनिवार है आप लोग को मालուम होगा डारेक्ट कमेंट करेंगे नए Google करेंगे तो इसके बारे में आउठ डैम के बारे में आपको जानकारी जरूर मिलेगी तो इसलिए बोलता है बोलता हूं कि कमेंट करना अनिवार है अब देखिये सताओं नमबर क्या बोल रहा है विच स्टेट इस नोन किकक वार्दा कान्ठा नेशनल पार्क कान्ठा नेशनल पार्क कान्ठा नेशनल पार्क तो कान्ठा नेशनल पार्क मध्य 오른aci प्रदेश में लोकेटBut he उसी के साथ आप लोग जान लिजी जिम कारवेट तो इन सभी के बारे में भी आप लोगों को जरूर बताना है अब देखिए आगे कुश्चिन क्या है सत्ताओन नंबर कुश्चिन सत्ताओन नंबर कुश्चिन है विच इस्टेट इज नोन फार्दर कान्धा नेशनल पार्क ये तो मध्य परदेश बता ही दि देखिए उनसट नंबर कुश्चिन what is the southernmost state of इंडिया तो तमिल नाडू southernmost state है भारत का तमिल नाडू अब देखिए शाठ नंबर कुश्चिन what is the largest रिबर आइसलेंड इन द बारह मपुत्रा रिबर ब्रहमपुत्र रिबर वाट इस द लार्जेस्ट आइसलेंड ब्रहमप पुत्र रिवर तो यह मांजुलि आइसलेंड में ब्रामपुत्र रिवर है तो मांजुलि आइसलेंड उसके बाद देखिए 56 number question which state is known for the पलाणी hills कहां है में तमिलनाडू अब देखिए 62 number question What is the capital of Kerala? Kerala की राजधानी है, तिरुवनंत पुरम Kerala की राजधानी है, तिरुवनंत पुरम अब देखे 63 number question 63 number question में क्या बोल रहा है? Which state is famous for run-off catch located? तो यह गुजरात में है, यह भी question हो चुका है अब देखे 64 number question Which river is known for the river of mist? तो तंग भद्रा जिसको तंग भद्रा भी कहते हैं तो रिवर आफ मिष्ट के नाम से जाना जाता है अब देखिए 65 नमबर कुस्टेन क्या बोल रहा है वाट इस दा हाईस्ट पीक आप दा वेस्टर्न घाट्स तो अन्ना मुदी जो है highest peak है western घाट की अन्ना मुदी highest peak है western घाट की उसके बाद आगला देखिए छाज़ार नमबर question में क्या बोल रहा है आपको बता दूं कि पंजाव राज ऐसा है जहां एक भी नेशनल पार्क या वन्नी जीव अभ्यारन नहीं है उसके बाद सरसथ नमबर question देखिए अब देखिए 68 नमबर question में क्या बोल रहा है largest artificial lake in India गोबिंद बलफ पंत सागर जो है लार्जिस्ट आरटिफिसिल लेख है भारत का उसके बाद 69 नमबर question देखिए which state is known for the हजारी बाग wild life sanctuary कहा है जारखंड में है हजारी बाग wild life sanctuary जारखंड उसके बाद 70 नमबर question देखिए what is the capital of जारखंड जारखंड की राची है राजदानी आप लोग जानते होंगे उसके बाद देखिए 81 नमबर question in which state is the famous सांची स्टूप located सांची स्टूप कहा है मध्यप्रदेश में सांची स्टूप उसके बाद देखिए 82 नमबर question में क्या है which river is known as the daughter of the mountains तो गंगा को daughter of the mountains के भी नाम से जाना जाता है उसके बाद 73 नमबर question देखिए which is the highest peak in the eastern घाट highest peak क्या है eastern घाट का अर्मा कोंडा हाइस्ट पीक है eastern घाट का और अभी हम लोगों ने देखा था साउधर्न साउधर्न जो क्या था साउधर्न पीक था अभी देखिए हम लोग देखिए थी कहां गया हो देखिए highest peak आप बेस्टन घाट अन्नमुडी था अन्नमुडी था वेस्टन घाट का highest peak और ये कौनसा था ये देखिए क्या था ये था highest peak आप eastern घाट तो eastern घाट का आर्मा कोंडा है जबकि वेस्टन घाट का अन्नमुडी है तो ये आप लोग जरूर देखिएगा अब देखें चोहत्तर नंबर कुईस्चिन चोहत्तर नंबर कुईस्चिन में क्या बोल रहा है विच इस्टेट इस नोन फार्द भागवान महाबीर वाइल लाइफ सेंक्चुरी तो गोवा में लोकेटेड है गोवा भारत का सबसे छोटा राज है सबसे छोटा राज है भारत का गोवा उसके बाद देखिए अगला कुईस्चिन पच्चतर नंबर वाट इस दो ओफिसल लैंग्विज आव इंडिन स्टेट आफ चत्तिस गड़ चत्तिस गड़ के में चत्तिस गड़ी बोली जाती है कुछ पार्ट में बगहेली भासा भी बोली जाती है उसके बाद और देखिए अगला देखिए कुईस्चिन छेत्तर नंबर इन विच इस टेट इस दो फेमस नालंदा इंवर्स्टी लोकेटेड नालंदा इन्वस्टी ये विश्ट की सबसे पूरानी इन्वस्टी थी जो की बिहार में लोकेटर थी उसके बाद सात्तर नंबर कुईस्चन देखिए इन्वस्टी इन्वस्टी के नाम से जानी जाती थी तो घाघरा हाकरा रिबर जो है सारास्वती के नाम से जानी जाती थी पुराने समय में इन्वस्टी इन्वस्टी के नाम से जानी जाती थी अब 78 नंबर कुईस्चन देखिए इन्वस्टी नंबर कुईस्चन में बोल रहा है तो केरला में साइलेंट बेली नेशनल पार्क है और पेरियार नेशनल पार्क हम लोगों ने अभी देखा ही पेरियार वाइल्ड राइब सेंक्चुरी था जो की केरला में लोकेटट है उसके बाद 80 नंबर देखिए मनिपूर में मनिपूरी बोली जाती है और आप लोग जानते होंगे नागा लैंड में इंगलिस बोली जाती है नागा लैंड में इंगलिस बोली जाती है अब देखिए एक 80 नंबर कुइस्चन क्या बोल रहा है इन विच इस्टेट इस दर फेमस चिलका लेक लोकेटटट तो चिलका लोकेटटट है ओडीसा में वडीसा में चिलका लेक लोकेटटट है उसके बाद आप लोग बताइए अगर डल लेक कहां लोकेटटट है डल लेक यह आप लोगों को कमेंट में जरूर बताना है डल लेक कहां लोकेटटट है 82 नंबर कुइस्चन देखिए इस पेट आफ इंडियन डेजर्ट तो लोनी रिवर को इस पेट आफ इंडियन डेजर्ट के नाम से भी जाना जाता है देखिए कुईस्चन आपको इंग्लिस और हिंदी दोनों माध्यम में भी करवाय जाएंगे अभी देखिए एक कंफर्म नहीं हुआ है कि पेपर हिंदी में ही होगा तो अभी देखिए दो चार वीडियो आप लोग इसी तरह दस वीडियो तक केवल इंग्लिस माध्यम में देखिए उसके बाद आप लोगों को हिंदी और इंग्लिस दोनों लाइंग्विज में बाइलिंग्वल करवाय जाएगा अब तीरासी नमबर देखिए क्या बोल रहा है वाट इस दा हाइस्ट पीक इन दा निलगिरी हिल्स निलगिरी हिल्स की जो हाइस्ट पीक है वो क्या है निलगिरी हिल्स की देखिए निलगिरी हिल्स की हाइस्ट पीक क्या है दोदा बेटा दोदा बेटा जो निलगिरी हिल्स की हाइस्ट पीक है उसके बाद 84 नमबर कुश्चिन क्या बोल रहा है तो माध्य परदेश में सत्पूरा नेशनल पार्क लोकेटेड है अब देखिए 85 नंबर कुष्चन तो मैंने बताया था ना ना नागलाइंड में इंगलिस बोली जाती है अब 86 नंबर कुष्चन देखिए इन विच स्टेड इस फेमस जौक फाल्स लोकेटेड तो करनाठका में जौक पाल्स लोकेटेड है यह सबसे बाड़ा फाल्स भारत का है उसके बाद देखिए विच्ट रिवर इज नऌन इस दा दक्षिना गंगा दक्षिना गंगा गोदावरी को कहा जाता है या गोदावरी को दच्छिना गंगा के नाम से भी जाना जाता है उसके बाद देखी वाट इस दे लार्जेस्ट लेक इन इंडिया बाई बैलियों मतलब आयतन के अनुसार सबसे बड़ा लार्जेस्ट लेक इंडिया का कौन सा है बेंबानद बेंबानद जो है यह है लार्जेस्ट लेग इन इंडिया बाई बैलियूम उसके बाद नवासी नमबर कुश्चन देखी तो मैंने शुरू में ही बताया था दूधवा नेशनल पार्क यूपी के लखिमपुर में लोकेटेड है उसके बाद नमबे नमबर कुश्चन देखी वाट इस देखी अगला नमबर कुश्चन चानवे नमबर कुश्चन क्या है चानवे नमबर कुश्चन है इन विच इस्टेट इस फेमस लोहित रिवर लोकेटेड तो अरनवांचल परदेश में लोहित रिवर लोकेटेड है उसके बाद देखी विच रिवर इस नोन एज दा लाइफ लाइफ लाइन आफ मध्य परदेश के नाम से भी जाना जाता है अठान में नमबर कुश्चेन में क्या बोल रहा है वाट इस दर लार्जेस्ट अर्टिफीशल लेक इन इन्डिया तो गोबिद वललवफ पंद लार्जशिस्ट अर्टिफीशल लेक है भारत की उसके बाद देखे निन्यान में नमबर कुश्चेन क्या बोल रहा है Which state is known for the हजारी बाग वारिड लाइब सेंक्चुरी तो जार खंड में हम लोगों ने पहले देखा ही था उसके बाद देखें सव नंबर कुश्चन क्या बोल रहा है तेलंगाना में तेलुगू बोला जाता है अब इसी के साथ आप लोग ये बताईए सबसे ज़्यादा कौफी का उत्पादन किस स्टेट में होता है सबसे ज़्यादा कौफी का उत्पादन किस स्टेट में होता है और सबसे ज़्यादा टी का उत्पादन किस स्टेट में होता है तो बताएं आपको कॉफी का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है करनाटक में कॉफी का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है और चाय की बात करें तो चाय का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है असम में असम में चाय का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है अब और क्विस्चन की बात करें तो देखेए सबसे पहले हम देखते हैं कुछ चलिए जो question हम पूछे थे का answer आप लोगों को हम बता देते हैं यहीं पर तो देखें आप लोगों को देखें यह अब छोड़कर जाना सब्सक्रांष देखाइन विडियों तो सबसे पहला इसमालेस्ट जो राष्ट्री उद्ध्यान है क्या है वो साउथ बेटन है साउथ बेंटन जो भारत का सबसे छोटा राष्ट्री उद्ध्यान है यह भी आप लोग आप लोग जान लीजिएगा उसके बाद देहिए जैसे मैंने जिम कार्वेट बोला था जिम कार्वेट तो उत्राखंड में लोकेटेड है और ये 1936 में इसका निर्माड हुआ था जिम कार्वेट नेशनल पार्क का और देखिए कुछ क्विस्चन देख लेते हैं इसी के साथ जान लीजी आप लोग अंडमान और निकोबार्दुइफ समूह में जान लीजी कि नव राश्ट्री उद्ध्यान है और चान नव बे वाल्ड लाइफ वन जीव अभिहराड जिसको वाल्ड लाइफ सैंग्चूरी कहते हैं ये अंडमान और निकोबार्दुइफ समूह में हैं इसी के साथ ये भी जान लीजी कि भारत में कूल 106 106 क्या है राश पार्क 106 नेशनल पार्क और देखिए 106 नेशनल पार्क देखिए 106 नेशनल पार्क देखिए इसी तरह हम लिख दे रहे हैं 106 नेशनल पार्क है और इसी के साथ देखिए वन जीव अभ्यारण की संख्या जो है 565 है वन जीव अभ्यारण जिसको वाइल्ड लाइफ पांसोपैसट है और अठारा जो है जेव आर अरचिछ छेत्र हैं जिसको बायोस्फीर रिजर्व कहते हैं और चवण जो है टाइगर रिजर्व है जैसे मैंने पहले ही बताया था कि भारत के पंजाब में एक भी राष्ट्री उद्यान नहीं है पंजाब में राष्ट्री जान लिजे कि जैसे मैंने बताया था कि हेमिस फाही ये लग्धाक में लोकेकेड सबसे बड़ा जो है ये लग्धाक में लोकेटेड है सबसे बड़ा यह वन जू अभ्यारण है उसी के साथ आप लोग जान लीजी कि राजा जी आप लोग पहले दिश्टिक वाइद वो इस्टेट वाइद देखिए जैसे उत्राखंड में उत्राखंड में कौन कौन सा लोकेटेड है उत्राखंड की बात करें उत्राखंड में उत्राखंड में ज अगर उत्तर प्रदेश की बात करें उत्तर प्रदेश की दिखी जो पूछा जाता है वही मैं आप लोगों को बता रहा हूं उत्तर प्रदेश में दुधोवा नेशनल पार्क है उसके बाद चंद्र प्राभा है चंद्र प्राभा भी उत्तर प्रदेश में है अगर उसके बा लोकेटेड है उसके बाद देखिए अगर करनाटक की बात करें करनाटक की देखिए इस पर एक सेपरेट वीडियो आ जाएगी मैं तो थोड़ा इसलिए बता दे रहा हूं कि आप लोगों को थोड़ा पहले से ही जानकारी रहें करनाटक में आपको देखने को मिल जाएंगे एक सोमेश्वर अभ्यारण सोमेश्वर अभ्यारण एक करनाटक में है ये भी काफी ज्यादा फेमस है सोमेश्वर बांदीपूर बांदीपूर भी करनाटक में ही लोकेटेड है उसके बाद तुंग भद्रा है भद्रा अभ्यारण है ये करनाटक में है आंध्रप्रदेश इसमें आपको कावला मिल जाएगा और पाखल बने जिव भ्यराण मिल जाएगा जबकि आसम की बात करें आसम में जो फेमस है वो है काजी रंगा और मानस तो यह कुछ थे जो मेन थे अब बात करें देखी और अगले एक वीडियो आपको इस पर सेपरेट मिल जाएगी तो द देही एक कुछ छूटा था इक्यान में नंबर कुछ च्या था इन विच स्टेट इच फेमस महाबोध्य टेमपल लोकेटेड महाबोध्य जो टेमपल है वो बिहार में लोकेटेड है विच रिवर इस नोन फार्द नोन इस दगंगा आफ साउथ तो काबेरी रिवर को युद्धचेतर है बैटल फेल्ड मतलब युद्धचेतर जो की कहां लोकेटेड है यह इंडिया में लोकेटेड है लद्दाख में यह सीयचीन ग्लेसीर है उसके बाद विच इस टेट इस नोन फार्द बांधिपूर नेशनल पार्क तो अभी हम लोगों ने देखा कि यह काफी ज़्यादा यह कुछे जाते है करनाठका में है बांधिपूर मैंने बताया ना बांधिपूर तुंग भद्रा भद्रा सोमेस्वर यह सब करनाठक में लोकेटेड है उसके बाद देखिए अगला कुछेट क्या था वाट इदा अफिसिल लेंग्योज आफ इंडियन के बारे में पूछा जाए राजस्थान के तो आप लोग यह जान लीजे कि राजस्थान में काफी लोकेटेड है जिसे राजस्थान में आपको देखने को मिल जाएगा कुंभलगड घाना रडधंभावर कान्धा अबोहर यह अबोहर जो है यह अभ्यारण है यह सभी पार्क से रिलेटेड कुश्चन है यह आपको एक सेफरेट वीडियो मिल जाएगा क्योंकि इन सभी से भी कुश्चन जरूर पूछे जाते हैं देखी यह हमारा यहाँ पर कंप्लीट होता है और बात करें यह चंद्रयान थिरी से रिलेटेड मैंने एक वीडियो बनाय तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके भी जरूर बताईएगा धन्यवाद